हेलो, सो इस वाले वीडियो में हम थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन देखेंगे CryptArithmetic Problem का। यहाँ पे आपको देख रहा होगा कि दो लेफ्ट मोस्ट डिजिट्स हैं हमारे पास, मतलब पहले नंबर पे नहीं है, पहले वाले में हमें सिर्फ दो लेटर्स दिए हैं, दूसरे में हमें चार लेटर्स दिए हैं और आउटपुट में हमें चार हैं। यानी कि एक जो हम हमेशा आउटपुट में एक लेफ्ट मोस्ट लेते थे जिससे कि हमें उसकी वैल्यू वन पता लगती थी, वो केस यहाँ पे नहीं है। बट अगेन इसमें करना है क्या, आपको इसको थोड़ा सा एनालाइज करना है। एनालाइज देखो कैसे करना है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या कोई कैरी आएगा? कैरी आना ज़रूरी है, अगर कैरी नहीं आएगा तो टी और एच की वैल्यू बराबर हो जाएगी, that means एक कैरी वन यहाँ पे ज़रूर आएगा। अगेन क्या यहाँ पे कैरी आएगा? यस, क्योंकि कैरी आएगा तभी यहाँ पे एच के अंदर उस कैरी को ऐड करके आप एक नया नंबर ई जनरेट कर सकते हो। ठीक है, सो यहाँ तक हमें पता लग गया कि ये दो कैरी आएंगे। अब देखो सीधी सी एक चीज़ आपको देखनी है कि एच की वैल्यू क्या होगी कि आपको यहाँ पे कैरी वन मिल जाए, और एच की वैल्यू में हम सिर्फ और सिर्फ वन ऐड कर सकते हैं to generate a two digit number. यानी कि एच की वैल्यू होने को तो ज़ीरो से लेकर नाइन तक कुछ भी हो सकती है, बट इसमें मैं अगर वन ऐड करता हूँ तो मुझे टू डिजिट नंबर कौन सा मिल सकता है? मैक्सिमम से मैक्सिमम ज़ीरो से नाइन में अगर आप वन ऐड कर रहे हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ टेन मिल सकता है। यानी कि एच की जो वैल्यू होगी that is nine, fix है वो। सो एच की वैल्यू आप यहाँ पे नाइन फिक्स कर सकते हो, यहाँ पे फिक्स कर सकते हो। ठीक है, सो ये नाइन हो गई। यहाँ पे कैरी मेरे पास वन आया तो यानी ई की वैल्यू क्या हो गई? ज़ीरो। यहाँ पे वन कैरी चला गया अभी। सो ई अगर ज़ीरो है तो यहाँ पे भी ज़ीरो होगा। ठीक है, सो यहाँ पे अगर ई ज़ीरो है और ई क्या है? S plus S, that means simple है, E is a even number. और अगर ई पाँच है, सॉरी ज़ीरो है, तो इसमें एस की वैल्यू होने के क्या चांसेस हैं? एस क्या हो सकता है? एस सेम होगा, यानी सिर्फ और सिर्फ फाइव प्लस फाइव में ही मैं टेन जनरेट कर सकता हूँ, जिसमें कि वन कैरी चला जाए और ज़ीरो मेरा ई बन जाए। तो यानी एस को मैं फाइव ले सकता हूँ। सो फाइव प्लस फाइव अगर मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है? ई मिल रहा है ज़ीरो और वन मिल रहा है यहाँ पे कैरी, यानी यहाँ पे भी एक मेरे पास कैरी आ गया। ठीक है, सो अगेन अब देखो यहाँ पे आर भी आपका इवन होगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं आई प्लस आई, बट एक कैरी आ रहा है मेरे पास, तो आर की वैल्यू अब आपकी ऑड हो सकती है। सो आई की वैल्यू आप अलग अलग देख सकते हो कौन सी होनी है, क्योंकि इसमें कैरी जनरेट होगा, इतना याद रखना। तो आई की वैल्यू क्या हो सकती है कि कैरी जनरेट हो?
सेम वैल्यू है तो five six seven eight nine. Five रख सकते हैं? नहीं, फाइव तो ऐसे हो गया। सिक्स रख सकते हैं? यस, सिक्स रख सकते हैं। सो आई की वैल्यू को मैंने सिक्स रख दिया, तो six plus six twelve plus one thirteen, तो आर हो गया थर्टीन, और यहाँ पे मेरे पास कैरी आ गई। सो अब मेरे पास टी की वैल्यू है, तो टी की वैल्यू में सिंपल है, कैरी आएगा वन, तो टी की वैल्यू क्या होगी कि आउटपुट आपको एट नाइन मिले, सिंपल है eight. So this is the solution of this question. So अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि without writing a single equation भी आप इसको सॉल्व कर पा रहे हो by just simply analysing the problem. So अगर सेमेस्टर एग्जाम्स में आता है तो आप इक्वेशंस लिख के भी सॉल्व कर सकते हो, अगर आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आता है, प्लेसमेंट एग्जाम्स में आता है, तो आप इस तरह से एनालाइज करके भी इसको सॉल्व कर सकते हो। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.